बपनज़ different स्ग आउटीदा सबीड अवर्ल्ट योटूब चेनल में आपका स्फागत है आज हम चोकलेट आइस क्रीम बनाएंगे चोकलेट आइस क्रीम बच्चों से लेके बड़े को सबको पसंद होता है तो चोकलेट आइस क्रीम बनने के लिए यहाँ प हम इह बावल में स दाल दिया है, अब हम क्रीम को फेटेंगे, हेन ब्लेंडर से हाई स्पीड पर फेटना है, जब तक ये क्रीम गाड़ा न हो जाए, मक्खन की तरह तब तक हम फेटेंगे, तो अराउंड पांच मेट में ये क्रीम गाड़ा हो जाता है, तो मैं हाई स्पीड पर फेट रही तो लीजी हमारा क्रीम बख़न की दरब बनगें गया है तो उपर से हम अफ वटी स्पून जीतना वेनिला एसे इंडालेंगे फ्लेवर के लिए उसके बाद वनफोर्थ कप मैंने कोको पावडर लिया है हर्जी का कोको पावडर है तो कोको पावडर को हम चान के यूज करेंगे तो वनफोर्थ कप को कोपावडर को हमने चान लिया है और ऊपर से हम कंडेक्स मिल्क डालेंगे तो एक टीन मेंने कंडेक्स मिल्क लिया है तो पोना टीन जितना में डालोंगी मतलब पोना कब जितना में कंडेक्स मिल्क डालोंगी क्योंकि कोको पाउडर डाला है तो कंडेक्स मिल्क थोड़ा ज्यादा डालना पड़ेगा तो कंडेक्स मिल्क आप अपना ही साब से एड़ कर सकते हो आपको चितना आइस क्रीम मिठा रखना है उसी साब से कंडेक्स मिल्क टालना है तो लीजी हमारा आइस क्रीम का बेटर रेड़ी हो शुका है तो जो कंडेनर में आइस क्रीम को सेट करना है वह कंडेनर में हम डाल देते हैं तो यहां पर मैंने यह एलियूमिनियम की फोईल लिया है आप चाहे तो प्लास्टिक के डब्बे या कुई भी कंडेनर में डाल सकते हो तो यह आइस क्रीम को हम ओवरनाइट रेश्ट करने के लिए रख देते हैं साथ आठ गंटे में भी सेट हो जाता है तो हमारा आइस क्रीम अच्छे से सेट होशु का है मैंने ओवरनाइट रेश्ट दिया था तो चले हम यह आइस क्रीम को एक बावल में सव कर लेते हैं तो सव करने के लिए यहां पी हमने वोफल बावल लिया है आप चाहे तो कोई भी श्टिल के बावल में या कोई भी छो चोटे चोटे बावल में भी सव कर सकते हो तो यहां पी हम यह वोफल बावल में सव करेंगे तो एक पेकेट में 10 वोफल बावल आता है मार्केट में इजीली से मिल जाता है अगर घर में चोटी मोटी पार्टी है तो इस तरह से बावल या आईस क्रीम का कोई रख के चोकलेट का आईस क्रीम घर पे बना के आईस क्रीम सव कर सकते हो एकदम कम खर्च में धेर सारा आइस्क्रीम बनता है और मार्केट जैसे हम गर पे एकदम आसानी से आइस्क्रीम बना सकते हैं तो ये बाउल में हम आइस्क्रीम को सव करेंगे दो स्कूप भर के हम आइस्क्रीम बाउल में सव करेंगे उसके बाद यहां पे मैंने चोकलेट सीरप लिया है तो इस सीरप हम आइसक्रीम के उपर सव करेंगे तो देखते हैं मुँव में पानी आजा ऐसा बड़िया आइसक्रीम बना है तो फ्रेंड्स अगर आप कोई मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेर एंड चैनल को सब्सक्रेब करना ना बुले एंड ए रेसिपी आप अपने फ्रेंड फेमिली के साथ जरूर शेर कर सकते हो तो चलिए फिर मिलते हैं मेरी एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई